आज बहुत खाना खा लिया अब मन कर रहा है टांग फेला के आराम से सोजाओं पढ़ाई लिखाई स्कूल से तो तुझे कोई मतलब है नहीं भैस की तरह खा और सोजा आपकी बाते सुनकर कभी कभी मन करता है ये दौलत सोहरत पैसा साथ त्याग के कहीं दूर चले जाओं प पढ़ना लिखना तो है नहीं फाल तू बाते कर ले पढ़ाई लिखाई करके क्या होगा बेटा पढ़ाई लिखाई करेगा तो अच्छी नौकरी मिलेगी नौकरी करके क्या करूंगा नौकरी मिलेगी तो पैसा कमाएगा पैसा पैसा कमा के क्या करूंगा बेटा पैसा कमा अराम करेगा, खुद भी पैसे कमाने पड़ता है मैं तो घर बैठे पैसे कमा लूँगा वो कैसे, मम्मी के गहने बेच कर मम्मी के गहने बेच कर मेरे पास बहुत तेज दिमाग है मैं बहुत होश्यार हूँ फाल तु बाते करता है कितनी जोर से मारा पढ़ाई कर, वरना पूरे दिन मुर्गा बनाऊंगा मुर्गा? मुर्गा पसंद नहीं है, आज पनीर बना दो पनीर खाने का मन कर रहा है अहाँ भाल तु बाते करता है क्या हुआ जी? समझा ले इसको, वरना ये मेरे हाथ से मर जाएगा आई? नेचुरल है, प्राक्रतिक नेचुरल है, हट जा टॉयलेट जा, जा हाँ हाँ, जाता हूँ कितनी अच्छी नीद आ रही थी सोने भी नहीं देते, यही पर आराम से सो जाता हूँ पार देसी, पार देसी, जाना नहीं मुझे छोड़के, मुझे छोड़के, मुझे छोड़के यहाँ क्यों सोया है, ओट कितनी जोर से मारा बाहर चल, पढ़ाई कर, पढ़ाई कर मुझे सब आता है, पढ़ाई करके क्या करूँगा तुझे सब आता है, अच्छा दो खाने वाली चीज़ों के नाम बता दो खाने वाली चीज मा कसम और बाप कसम अबै कोई फल, सबजी, अनाज, कुछ इनका नाम बताता मा कसम, बाप कसम, मा कसम मा कसम, कितनी जोर से मारा मेरा नाम रोसन करेगा तू चल, बाहर चल, पढ़ाई करेगा मैं जो सवाल पूछूंगा, सही सही उत्तर देना वरना उठक बैठक कराऊंगा हाँ, हाँ, पूछो लेकिन कोई कठिन सवाल मत पूछना कोई सरल, कमजोर, मरियल, लुल्ले जैसे सवाल पूछना चल भैस पर निबंध सुना निबंध ये क्या होता है अबै भैस के बारे में बता एकजाम में आएगा तो क्या लिखेगा अपना सर, है भैस बहुत काला और मोटा होता है उसके चार हाथ होते है और एक लौकी जैसा मूह होता है और उसके पीछे पंखा होता है उससे वो मख्या भगाता है अबै वो पूछ होती है पूछ पंखा नहीं, पीछे पंखा होता है बैस के पीछे पंखा होता है पंखा मेरे बाप इतना मत मार कितना मारता है चल कान पकड़कर सो उठक बैठक कर उठक बैठक? नहीं नहीं कान पकड़कर सो उठक बैठक कर कर मेरे बाप मुझे माफ कर दे मुझे माफ कर दे जल्दी कर एक ये दुनिया दो ये महफिल आत तीन मेरे काम की नहीं काम की नहीं सो सो उठक बैठक हो गए कमर में दर्द हो रही है मेरे दात में दर्द हो रहा है मेरे दात में दर्द हो रहा है बहुत तेज दर्द हो रहा है मम्मी मेरा दात में दर्द हो रहा है मेरे बेटे के दात में दर्द हो रहा है और तुम उसे उठाक बैठाक करा रही हो बहुत तेज दर्द हो रहा है चुप चुप बेटा चुप दवाई लेके आओ आओ दवाई लेके हाँ दवाई लेके आता हूँ आणटी नमस्ते हाँ, बेटा नमस्ते बिट्टू, तेरा दोस्त आया है इसके दाथ में दर्द हो रहा है कल आना, जा जा घर जा अपने जा जा, मम्मी, आने दो मेरे दाथ का दर्दा थोड़ा ठीक है आप अपना काम करो, जाओ, जाओ चौण चौण हाँ ठीक है और सुना मेरे दोस्त कैसा है मैं ठीक हूँ यार तुबता जा बताओ यार पापाने बहुत परिसान करके रखा है तेरे पापा तो बहुत अच्छे है अच्छे? बिल्कुल अच्छे नहीं है अभी तेरे दात में दर्द हो रहा था इच्षे हो रहा है बहुत तेज दर्द हो रहा है आज तेरे सारे दाथ तोड़ता हूँ